अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. I hope आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो जी आज ये जो मैं शॉपिंग आप लोगों को दिखा रही हूँ ना, तो इसमें ये ख़ास है कि आज जो मेरे शौहर शॉपिंग करके आए वो सारे पैकेट वाले मसाले लेकर आए हैं। तो ये तो हिमालय सॉल्ट है जो मैं आपको दिखा रही हूँ, पिंक सॉल्ट। तो ये खाने से ना वेट लॉस अगर आपको करना है तो ये खाएं तो आपको फ़ायदा करता है। अच्छा जी, तो ये पट्टी थी जो गुड़ की होती है ना, वो थी। अच्छा, ये सारे पैकेट वाले मसाले उठा लाए आज। मैं कह रही हूँ मैं इनका क्या करूँगी, मैं तो अपने घर के मसाले यूज़ करती हूँ। तो खैर ये पुलाव बिरयानी और बिरयानी मसाला, तंदूरी मसाला तो मैं यूज़ करती हूँ। तो बटर चिकन मैं बनाती हूँ, तंदूरी मसाला उसमें यूज़ करती हूँ। अच्छा, सीख कबाब का मसाला, कीमा मसाला, इतने सारे ये मसाले लेके आए हैं ना, और कह रहे हैं कि आज के बाद ना तुम मसाले डाल डाल के खाने बनाना ताकि तुम्हें ज़्यादा झंझट ना हो। और देखिए अचार गोश्त मसाला कितना मेरे पास रखा है, जो जार में है, मैंने पहले भी आप लोगों को वीडियो में दिखाया है, वो बहुत सारा रखा है। उसके बावजूद फिर से ये ले आए। मैंने बोला भी कि ये आपने आज क्या किया।
मुझे ना ये फील हो रहा था ग्रोसरी कभी भी ना मर्द से ना करानी चाहिए, ख़ुद औरत को करनी चाहिए।
क्योंकि अगर ये यार पाउडर लाए भी थे तो एक दो पैकेट ले आते, इतने सारे इकट्ठा लाने की क्या ज़रूरत थी। खैर चलें, अब तो आ ही गया है। तो मैं यहाँ पर ना फ्रेश होने जा रही थी, मैंने कहा नहा कर फिर मैं आती हूँ, किसी ना किसी फ्लेवर का आज मैं चिकन बना ही देती हूँ। तो यहाँ पर ना मैं चिकन बनाने जा रही थी और कीमे का जो पाउडर था ना वो इन्होंने कहा इसमें ऐड करना, क्योंकि हमारे क्या ना कीमा ज़्यादा नहीं बनता, कीमा बहुत बारीक होता है यहाँ का मशीन वाला, तो वो अच्छा नहीं लगता। इसलिए इन्होंने बोला कि आज ना चिकन इतने तरह का तो खाते रहते हैं, आज चिकन में ना कीमा पाउडर ऐड करके बनाओ तो देखते हैं कैसा बनता है। तो मैंने बोला अच्छा ये जो उसमें लिखा है उसी तरह से सेम बना दूँ, तो इन्होंने बोला हाँ बना दो। तो फिर आगे आगे इसमें देखिएगा आपकी हुआ क्या। तो मैंने यहाँ पर ना ऑयल डाला। ऑयल के बाद मैंने इसमें जो प्याज मैंने कट करके रखी है, मैंने वो प्याज इसमें फ्राई करी, क्योंकि ये चीज़ें ना उस पाउडर में लिखी हुई, सॉरी उस पैकेट में लिखी हुई थी कि ऐसे ऐसे हम मुझे करना है। तो मैंने कहा चलो मैं वैसे ही बना देती हूँ। तो मैंने यहाँ पर ना प्याज को ब्राउन किया, उसके बाद इसमें चिकन ऐड किया और अदरक लहसुन पेस्ट लिखा हुआ था कि वो डालें, तो मैंने वो भी डाला। और उसके बाद ना उसमें जो पैकेट लिखी हुई थी कि ये पैकेट ऐड कर दें, तो मैंने जो है वो पैकेट ऐड कर दी।
उसके बाद जी जो हम लोगों का हाल हुआ है ना खाकर, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता था कि इसमें मिर्च नमक इतनी ज़्यादा तेज़ होती है। तो वो मिर्च तो बहुत ज़्यादा तेज़ हो गई कि इनका तो काफ़ी ज़्यादा बुरा हाल हो गया। मैंने कहा, अब बनवाएँगे मसाले वाले? तो कह रहे, नहीं नहीं, तुम अपने एक्सपीरियंस से बनाना जैसे तुम्हें सही लगे। तो फिर मैंने डिसाइड किया। अच्छा मैंने इसे फिर नेक्स्ट टाइम जब बनाया ना तो मैंने वो भी वीडियो बनाई है, मैं आप लोगों को वो बाद में अपलोड करूँगी। तो मैंने अपने तरीके से यूज़ किया, फिर मैं आपको वो नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊँगी। अच्छा तो यहाँ पर ना आ, मेरे शौहर जो जब ये सेटिंग हो रही थी ना तब की ये वीडियोस थी। तो ये ना गैरेज है मेरे घर के, जो यहाँ पर बगल में गैरेज होता है, किसी का घर के अंदर होता है, किसी का घर के बगल में। तो ये मेरा ना जस्ट साइड में है, पूरे घर से जब बाहर निकले तो ये साइड में गैरेज बना हुआ है। तो जी ये गैरेज होता है, गाड़ियाँ तो कोई नहीं यहाँ पर खड़ी करता, ड्राइव बनी हुई है गाड़ी के लिए बाहर। और ये जी गैरेज होता है सारा आपका जो सामान होता है, स्टोरेज वगैरह, जैसे बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं ना जो बंदा अलग रखे, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पे रखनी थी। तो वो मेरे शौहर ने सफाई वफाई करके रखा। तो जी यहाँ पर ना आ, कपड़े जो हैं वो इस तरह से रखे जाते हैं कि थोड़े जो कपड़े होते हैं वो वार्डरोब में आते हैं, बाकी जो कपड़े होते हैं ना उसे ऑर्गेनाइज करके अलग रखने होते हैं। तो जी यहाँ पर ना सबके अलग अलग आइडियाज़ होते हैं, क्योंकि जो वार्डरोब होती है यहाँ की वो शेल्फ वगैरह नहीं होते यहाँ पर, तो कुछ ही ऐसी होती। मैंने जो ली है ना वार्डरोब, उसमें शेल्फ है, वो मैंने पोर्टेबल ली है तो उसमें है, वरना यहाँ पर ऐसा होता नहीं। ये ऑनलाइन आजकल ये मिलने लगी हैं तो मैंने वो ख़रीद ली थी। फिर भी कपड़े इतने ज़्यादा होते हैं ना कि बंदे कैसे ऑर्गेनाइज़ करे। तो जी ये सारी आइडियाज़ जो है ना सारे वो मेरे शौहर के हैं, क्योंकि मुझे ये सब करना बिल्कुल भी नहीं आता था, तो अब धीरे धीरे आने लगा है। तो यहाँ पे हम लोगों के पास एक्स्ट्रा क्विल्ट थी, तो जिसे इन्होंने वैक्यूम वाली जो बैग आते हैं ना वैक्यूम वाले, उसमें वैक्यूम करके ऐसा करके उसमें रख दिया, तो वो बहुत कम स्पेस लेता है।
क्विल्ट
अच्छा जी, तो यहाँ पर मेरा बेड भी लग चुका था आज, और फाइनली बेड लगने के बाद बड़ा सुकून मिला। ये तो बस ऐसे ही धीरे धीरे ना ये सेटिंग चलती रही। यहाँ पर चीज़ें लगानी थी वो मैंने बाद में लगानी है, तो धीरे धीरे क्योंकि सेटिंग चल रही थी उस टाइम पर। फिर रात में काफ़ी ज़्यादा सेटिंग वगैरह करने के बाद जब हम लोग थक गए तो ये हुआ कि आज खाने में शाम को क्या खाएं, तो इन्होंने बोला ना कि ये हैशटैग ब्राउन हैशटैग रखें, इनको बना लो, यही हम लोग खा लेते हैं। तो आज ही मैंने ना यही बनाया, तो आज हम सब ने यही मिलकर खाया रात में। वैसे रात में हम लोग खाना नहीं खाते हैं, लेकिन आज काम इतना ज़्यादा किया कि भूख लग गई थी। तो जी आप लोगों ने आज देखा कि मैंने खाने का तो बस मैंने जो गत लगाई है ना आज खाने की। तो जी फिर मिलते हैं आप सबसे नेक्स्ट वीडियो में, और जी इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम आप लोगों को बताऊंगी कि मैंने अपने तरीके से इन मसालों को कैसे यूज़ किया। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।